मुझे उमीद है आप अनंदित होंगे हेल्दी होंगे हमारे लीवर के बाकी साथ वीडियो आपने देख चुका होगा लीवर सिरीज की आज इस एपिसोड में हम देखने जा रहे हैं कि फैटी लीवर को कैसे घरेलू नुस्खे के द्वारा ट्रीटमेंट कर सकते हैं और इसक से पहले हम घरेलू नुस्खे देख लेते हैं मित्रों जब हमें मालूम हो जाता है कि हम ग्रसित हो चुके हैं हमारा लीवर का इंलार्जमेंट हो चुका है बजन बढ़ चुका है 5-10% से ज्यादा तो हम अपने लाइफ स्टाइल में चेंजेज करना सुरू कर देते हैं और मदद कर सकते हैं और अगर हम इसमें सिर्फ लाइफ स्टाइल चेंज करने के तहत ही अगर हम 30 मिनट का एक्सरसाइज करें कसरत करें ब्यायाम करें योगासन करें वाकिन करें तराकी करीजिए घुड सवारी किजिए कुछ भी किसी तरह से कर लिए जिसमें कि आपको काडिय एक्टिविटी हो जाए आपकी हर्ट रेस बढ़ जाए थोड़ा मुवमेंट हो जाए पूदे सरीर का तो यह आपको काफी हद तक हिल्प कर सकता है आप अपने अलकोहल अगर ले रहें मदपान बहुत ही जादा कर रहें तो उसको घटा दीजिए या तो बंदी कर इसके साथ ही अपने बजन को थोड़ा घटा लिजिए ओबिस है तो बिल्कुल ही अंदर आ जाए ओभर वेट में आ जाए और ओभर वेट भी दीर धीर घटा की अपे स्टेंडर्ड वेट में आ जाए जब भी आप खाना खाते हैं तो यह ध्यान दीजिए कि वह पोशक तत सप्लिमेंट भी लेते हैं जो कि डॉक्तर ही आपको एडवाइज करेंगे तो यह भी काफी हद तक हमारे लिवर डिजीज लिवर डाइमेज होने से काफी हद तक हमें बचा देता है और इस पर तो काफी रिशर्च आप जानते ही हैं मेडिकल साइंस में टेक्मिलोजी में जादा रात दिन अनुसंधान हो रहे हैं और भी कई होने की संभावनाएं हैं तो इस तरह से अगर हम बिटामिन E भी खा लेते हैं थोड़ा सा मात्रा लेते हैं कई मेडिसीन ऐसे सप्लिमेंट है तो उससे इसके रिस्क घड़ जाते हैं हमारे जो भी कंडिशन हो रहे हैं तो हमें अपने डॉक्टर को जरूर बताना चाहिए क्योंकि जब तक बताएंगे नहीं तो वो हमारी सारी सिच्वेशन को समझ के एकोडिंगली हमें दे नहीं पाएंगे और हमारे लीवर जो हैं वो कंटिनीव अस्ट्रेस में पढ़ेंगे मित्रों अब अगर हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो आपको बन बता दूँ कि इसका अभी तक कोई भी मेडिकेशन है नहीं जो कि लीवर डिजीज से आपको निजात दिला सके अभी बहुत ही ज़ादा अनुसंधान की जरूरत है जो कि इसके मेडिकेशन को और भी अस् डाइट को चेंज करना होता है हम अपने लाइफ स्टाइल को रिवर्स करा सकते हैं इस लीवर डिजीज के जो भी छती हो चुके हैं और अलकोहल को छोड़ दीजे इस तरह से ये सब ही बारिकी हैं कुछ जिसमें अगर आप गिनना चाहते हैं तो आप गिन लिजे कि एडिकेशन कर लिजे लास्ट में आते हैं सर्जरी किये जाते हैं सर्जरी के तहट तो सीधा रिप्लेस ही होता है अभी तक ऐसा को एकूपेंट बना नहीं और अगर सिरोसिस के स्टेज में है तो यह लीवर फेलर करा देता है जो कि आपको आगे चलके लीवर कैंसर और ली अरवेद के हिसाब से जो की कारगर सीध हुए हैं लीवर डिजीज को काफी हद तक उसका समन करने में इलाइज करने में तो घरेलून उसके अमित्रों इसके अकसर ज्यादा साइड इफेक्ट नहीं होते हैं आपको विश्वास और पोजेटिव एचिट्यूड की जर्वत ह मुझे पूरी उमीद है यहां होम रिमेडी और ट्रिक्टमेंट की विडियो आपके लिए काफी उजपुल रहा होगा